Leh-Manali highway पर 9.02 किलोमीटर लंबा Rohtang Tunnel, या जिसे Atal Tunnel भी कहते हैं, बनकर तैयार है और 3 अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Atal Tunnel का उद्घाटन करने वाले हैं। इसी टनल के बगल में लगभग 13.5 किलोमीटर का एक और टनल बनाया जाएगा। नया टनल एक रेलवे का टनल होगा जो कि Bilaspur-Leh Railway Project का हिस्सा होगा। तो चलिए डिटेल्स में जानते हैं इस रेलवे टनल के बारे में और स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर से लद्दाख के लेह तक वाया मंडी, Manali, कुल्लू और Keylong के रास्ते लगभग 500 किलोमीटर का रेलवे लाइन प्रपोज्ड है। 2011-12 के रेलवे बजट में ही इस रेलवे लाइन का अनाउंसमेंट हुआ था। Bilaspur-Leh Railway Project में पीर पंजाल की पहाड़ियों में Rohtang Pass यानी कि Rohtang दर्रा के बगल में Atal Tunnel से लगभग 800 मीटर की दूरी पर रेलवे का नया टनल बनाया जाएगा। रेलवे टनल की लेंथ लगभग 13.5 किलोमीटर होगा। रेलवे के टनल के लिए अभी सर्वे किया जा रहा है। स्पॉट विजिट के लिए नॉर्थ रेलवे, डीआरडीओ, आईआईटी रुड़की और सासे की टीम साइट पर पहुंचकर टनल के कंस्ट्रक्शन में आने वाले चैलेंजेस के बारे में डिस्कस किया। Bilaspur-Leh Railway line India में सबसे चैलेंजिंग रेलवे प्रोजेक्ट में से एक होगा। फिलहाल इस प्रोजेक्ट के लिए लैंड एक्विजिशन प्रोग्रेस में है। यह रेलवे लाइन दुनिया की सबसे ऊंची रेलवे लाइन में से एक होगा। Bilaspur-Leh Railway line में एक रेलवे स्टेशन होगा टेलांगला। टेलांगला रेलवे स्टेशन लगभग 5500 मीटर की हाइट पर बनेगा और ये रेलवे स्टेशन दुनिया की सबसे ऊंची रेलवे स्टेशन होगी। वर्तमान में चाइना के किंजई में टंगुला रेलवे स्टेशन दुनिया की सबसे ऊंची रेलवे स्टेशन है, जिसकी हाइट है लगभग 500 मीटर। यानी कि टेलांगला रेलवे स्टेशन इस रेलवे स्टेशन से 500 मीटर ज़्यादा ऊंचा होगा। Rohtang में रेलवे टनल बनने के बाद इस एरिया में लगभग एक किलोमीटर के अंदर में हाईवे और रेलवे दोनों टनल हो जाएगा। रेलवे टनल और रेलवे लाइन के कंप्लीट होने के बाद इस एरिया में रेलवे की भी कनेक्टिविटी हो जाएगी। Atal Tunnel बनकर तैयार है। रिसेंटली हिमाचल के स्टेट ट्रांसपोर्ट की बसों का भी ट्रायल किया गया और 3 अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस टनल का उद्घाटन करने वाले हैं। इस टनल के बारे में पहले भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, जिसे अभी तक लगभग 1 लाख लोगों के द्वारा देखा जा चुका है। लेकिन उनमें से कुछ लोगों ने बार-बार कमेंट किया है कि Atal Tunnel ना ही दुनिया की सबसे ऊंची टनल है और ना ही दुनिया की सबसे लंबी टनल। ठीक है, Atal Tunnel ना ही दुनिया की सबसे ऊंची टनल है और ना ही दुनिया की यह सबसे लंबी टनल है, लेकिन सी लेवल से 10,000 फीट या उससे ज़्यादा की हाइट पर Atal Tunnel दुनिया की सबसे लंबी टनल है। यानी कि अगर एकदम आसान भाषा में समझें तो Atal Tunnel ज़मीन के लेवल से लगभग 10,000 फीट की हाइट पर बनाया गया है और इतनी ज़्यादा हाइट पर यह टनल दुनिया की सबसे लंबी टनल है। I hope कि आपको इस वीडियो में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। आप इस वीडियो को लाइक करके दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।